नमस्कार, मैं हूँ अंकित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं kisan tak. स्टार्टअप बिहार में इन दिनों युवाओं को, विशेष तौर से बिहार के युवाओं को बड़े शहरों से अपने राज्य में लाने के लिए एक स्टार्टअप बड़ा भूमिका निभाया है। और अब बिहार के युवा स्टार्टअप अपने अपने अलग अलग स्टार्टअप के जरिए अपनी एक अलग पहचान कर स्थापित कर रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी युवा हैं जो बड़े शहरों में नौकरी तो करते थे, लेकिन कुछ ऐसे भी युवा हैं जो सरकारी नौकरी को छोड़ के अब ये अपना खुद का स्टार्टअप शुरू किए हैं और अपनी एक अलग पहचान बनाने की ओर अग्रसर है। और इसमें कृषि की बेहद महत्वपूर्ण भूमिका रही है और कृषि के क्षेत्र में युवाओं, युवा कुछ अलग कर रहे हैं, कुछ ऐसा ही कर रहे हैं हमारे बीच में पटना के रहने वाले पिंटू कुमार जी। इनका खुद का स्टार्टअप है और ये हाइड्रोपोनिक तकनीक पे काम करते हैं। हाइड्रोपोनिक तकनीक में विशेष तौर से इन दिनों ये काफ़ी चर्चा में इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने हाइड्रोपोनिक fodder सिस्टम बनाया हुआ है। फोडर सिस्टम यानी कि अब पानी के ज़रिए ही जो पशुओं के लिए जो हरा चारे की जो ज़रूरत है वो पूरी हो सकती है। आखिर पिंटू कुमार कैसे आए स्टार्टअप के क्षेत्र में, क्या सोच के आए, क्यों आखिर सरकारी नौकरी छोड़ना पड़ा इनको, ये सब कुछ कहानी इनके ज़रिए हम जानेंगे और ये हमारे बीच में मौजूद है। kisan tak में आपका सर स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद आपका अंकित जी।
पिंटू जी, सवाल तो मेरा सबसे पहले कि आपके सिस्टम पे तो जो फोडर सिस्टम आपने किया है ग्रीन फोडर, उसकी बात बाद में, लेकिन बात है कि आज के दौर में सरकारी नौकरी की बड़ी कसमकस है, हर कोई चाहता है कि एक जॉब सरकारी जॉब मिल ही जाए। आपने सरकारी जॉब क्यों छोड़ के स्टार्टअप की ओर कदम रखा, थोड़ा सा अपनी कहानी बताइए कैसे रहे।
आ, सबसे पहले आ, अंकित जी बहुत बहुत धन्यवाद मुझे ये मौका देने के लिए। सो, मेरा नाम पिंटू कुमार है, मेरे स्टार्टअप का नाम एग्रो किसान है। सो, जब मैंने अपना पोस्ट ग्रेजुएट कंप्लीट किया from TISS Mumbai in social entrepreneurship programme से, तो उसके बाद मैंने फिर गवर्नमेंट जॉब करी। उसके बाद मैंने फिर मल्टीनेशनल कंपनीज़ में जॉब करी, कई सारे प्रोजेक्ट्स को हैंडल किया। फिर मुझे ये आ, मुझे नौ सालों का अनुभव है डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में काम करने का, एग्रीकल्चर फील्ड्स में, रूरल डेवलपमेंट फील्ड्स में। फिर मैंने ये चूँकि स्टार्टअप में मेरा पहले से ही रुचि था, तो मैं ये देखना चाहता था कि किस फील्ड में हमारा ज़्यादा मोटिवेशन है स्टार्टअप की तरफ। तो एग्रीकल्चर फील्ड हमारा वैसा मैंने महसूस किया कि एग्रीकल्चर फील्ड में इनोवेशंस की काफ़ी रिक्वायरमेंट्स है। हमारे अभी भी किसान जो हैं कि एक बेसिक जो कमियां हैं उनसे जूझ रहे हैं, तो उस कमी को कैसे हम इनोवेशन के माध्यम से सॉल्व कर सकते हैं, तो इसका हमने एक रिसर्च किया, अपने स्टार्टअप के माध्यम में इसको सॉल्व करने की कोशिश की है। तो बेसिकली हमने एग्रो किसान के माध्यम से हाइड्रोपोनिक fodder मशीन बनाया है, जिसमें आप आ, आप हरे चारे जो गौशाले में जो कैटल्स के लिए जो हरे चारे की उपलब्धता बहुत ही कम रहती है किसानों के लिए काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम होता है कि उनको अपने कैटल्स के लिए, अपने गाय भैंसों के लिए हरा चारा मिल नहीं पाता है। तो ये हाइड्रोपोनिक्स टेक्नोलॉजी के माध्यम से ये साल भर जो है प्रतिदिन हरा चारा आप उनसे ले सकते हैं। इसमें इसमें क्या है कि बेसिकली हम लोग कोई भी मिट्टी का यूज़ नहीं करते हैं, बहुत ही कम पानी की ज़रूरत होती है, बहुत ही कम जगह की ज़रूरत होती है। और ये ये देखिए हमारा ये मॉडल है।
ये यही मॉडल ये है।
सो ये ये जो इस, इस इसे इसे हम लोग हाइड्रोपोनिक्स चारा मशीन बोलते हैं। ये हाइड्रोपोनिक्स तरीके से उगाया हुआ ये ग्रास है जिसमें कोई भी मिट्टी यूज नहीं होती है। पानी की जो खपत है बहुत ही कम इसमें लगती है, स्पेस की बहुत ही कम ज़रूरत होती है। आप देख सकते हैं कि मात्र चार बाई पाँच फीट में हमने पूरा सिस्टम डिज़ाइन किया है, है ना। और
ये आपके आपके द्वारा खुद डेवलप किया गया है।
ये मेरे द्वारा खुद डेवलप किया हुआ है। हमने ये पूरा सिस्टम स्ट्रक्चर बनाया है, उसका आ, आ, हमने सीड डाल के इसको रिसर्च बेसिस पर हमने ये डेवलप किया है। सो, इसमें बेसिकली ये पूरा ऑर्गेनिक है, इसमें कोई केमिकल, कोई पेस्टिसाइड या इवन कोई मिट्टी का यूज़ हमने नहीं किया है, ठीक है। इसका जो आ, जो ग्रोथ है, ये जो ट्रेडिशनल तरीका है जो खेत में लोग घास लगाते हैं उसमें 25 से 30 दिन लग जाता है ग्रो होने में। ये आप सिर्फ आठ दिन में ये ग्रो हो जाता है, है ना। आठ दिन में आप इसका आ, ले सकते हैं। और ये ये इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, आप ये देख सकते हैं कि कि ये ये पूरी तरह ऑर्गेनिक है, बिना मिट्टी का है।
नज़दीक से थोड़ा सा नज़दीक से दिखाइएगा।
और ये जो है एक फाइबर कंटेंट है, इसमें ग्रेन्स भी आ जाते हैं और ग्रास भी आ जाते हैं, ठीक है।
तो ये जो आ, आ, मतलब जो ए टू मिल्क की जो एक ठो बात होती है तो उसमें कहा जाता है पूरी तरह से ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक होना चाहिए, तो उसमें एक बड़ा ये भूमिका जो है ना।
हम्म हम्म। एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ। सो, इसमें uh, ये पूरी तरह ऑर्गेनिक है। जो हम लोग ऑर्गेनिक का कंसेप्ट बोलते हैं कि बिना खाद, बिना पेस्टिसाइड, केमिकल का यूज़ कर ना किया जाए, ये इसमें कहीं भी हम लोग किसी भी स्टेज में कोई भी खाद, कोई भी पेस्टिसाइड या केमिकल यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। और इस टेक्निक में क्या है कि जैसे हम लोग गाँव में जो खेत में हम लोग जो लगाते हैं घास, उसमें ऐसा माना जाता है कि एक केजी घास उगाने में करीबन साठ से सत्तर लीटर पानी की आवश्यकता होती है। इसमें मात्र ढाई से तीन लीटर पानी में जो है आप एक केजी आप उगा सकते हैं। इसके अलावा इसका बेनिफिट ये है कि आ, पहले तो ये पूरी तरह ऑर्गेनिक है। इसके बाद ये पशुओं में मिल्क की क्वालिटी और मिल्क की क्वांटिटी दोनों इन्हांस करती है। पशु में जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है क्योंकि ये पूरी तरह ऑर्गेनिक है और हम जानते हैं ऑर्गेनिक जो है हेल्थ के लिए अच्छा होता है, ठीक है। इसके अलावा जो पशुओं में जो प्रॉब्लम होती है जैसे डाइजेस्टिंग की प्रॉब्लम हो गई है ना तो ये ये इसमें ये फाइबर कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से ये पूरी तरह डाइजेस्टेबल होता है, डाइजेशन सिस्टम इम्प्रूव करता है। कहीं ना कहीं ये फर्टिलिटी को भी इन्हांस करती है, ये प्रॉब्लम को सॉल्व करती है पशुओं में।
तो सर ये कितने का कितना में पड़ जाता होगा सेटअप पूरा?
देखिए ये जो है ये 24 ट्रे का सेटअप है। हम लोग जो है 24 ट्रे से इससे बड़ा सेटअप हम लोग 48 ट्रे का लगाते हैं, छियानवे ट्रे का लगाते हैं और हम लोग जो है कि जितने भी बड़े डेयरी फार्म हैं हम लोग उस हिसाब से हम लोग अपना सेटअप जो है बड़ा कर सकते हैं, उस हिसाब से हम लोग लगाते हैं।
तो एक अगर ये चौबीस ट्रे का अगर सेटअप कोई लगाता है तो क्या है इसका?
देखिए 24 ट्रे के सेटअप में हम लोग जो है कि आ, आ, इसमें ट्रे आता है, पूरा स्ट्रक्चर आता है, फॉगिंग सिस्टम रहती है, मोटर रहती है, फिल्टर रहती है, टाइमिंग टाइमर रहता है। इसमें ये है एडवांटेज ये है, इसमें कोई भी मैनुअल इंटरवेंशन की ज़रूरत नहीं है। आप ये ऑटोमेटिक सारा चीज़ पूरी तरह फुल्ली ऑटोमेटिक है। आप बस ट्रे आप में सीड डाल दो, सीड डालने के बाद ऑटोमेटिकली वो फॉगिंग करता है। हमारे टाइमर सिस्टम में ऑन टाइम सेट रहता है, ऑफ टाइम सेट रहता है। जैसे इस सिस्टम में हमने ऑन टाइम तीस सेकेंड का सेट किया है, ऑफ टाइम जो है दो घंटे का, तो ऑटोमेटिकली वो दो घंटे बाद हर तीस सेकेंड के लिए ऑन होता है, फॉगिंग होती है और बंद हो जाता है। तो जो इसमें जो लेबर की ज़रूरत होती है ना, जो वो कहीं ना कहीं अब हमारा एलिमिनेट हो जाता है कि बहुत ही कम अब इसमें एफर्ट के हाँ हाँ राइट राइट इसमें इसमें ये है कि एक तो ये कि मेंटेनेंस कॉस्ट इसमें ऑलमोस्ट नन है, कोई मेंटेनेंस कॉस्ट नहीं, बस आपको सीड डालना है और आपको आठवें दिन ये हार्वेस्ट मिलेगा।
मतलब कहा जाए कि जीरो बजट की एक बार इन्वेस्ट करना है उसके बाद ये पूरी तरह से ज़ीरो बजट है। जो जो पैसा लगेगा पाइप वाइप का लगना है।
हाँ इसमें इसमें ये है कि जैसे जो 24 ट्रे का सेटअप है, उस 24 ट्रे के सेटअप में आपको आठ दिन का प्रोडक्शन साइकिल में तीन ट्रे प्रतिदिन मिलेगा। एक ट्रे में आपका 10 केजी रहता है, तो 30 केजी आप प्रतिदिन 24 ट्रे के सेटअप में लगा सकते हैं, आ, आ, मिल सकता है आपको, ठीक है। उसी तरह आप 48 ट्रे का सेटअप लगाते हैं तो छः ट्रे प्रतिदिन आपको मिलेगा हरा चारा, और ये छः ट्रे में 60 केजी आपका जो है कि आ, हरा चारा होता है।
पशुपालक भाइयों के लिए भी ये मददगार साबित होगा और जिन जिनको पिंटू कुमार जी के द्वारा डेवलप किया गया है, पूरा ये मॉडल जो डेवलप किया गया है अपने प्रयोगशाला में है और यहीं पे इन्होंने इस चीज़ को एक प्रैक्टिकल के तौर पे बताने का प्रयास किया है। आप देख सकते हैं कि करीब करीब अगर दो से तीन फीट, अधिक से अधिक तीन या साढ़े तीन फीट की दूरी है और कुछ वैसा ही तीन या चार पाँच फीट की अगर आपके पास खाली जगह बची हुई है तो आप आराम से इस इसको लगा के आप एक लंबे समय तक हरा चारा का उपयोग कर सकते हैं। उन पशुपालकों के भाई के लिए भी बड़ा फ़ायदेमंद होगा जो एक पशु रखते हैं और उनके लिए होता है कि वो अपने पशुओं के लिए कई तरह के इंतजाम करते हैं, लेकिन हरा चारा को लेके काफ़ी उनको भी दिक्कतें होती हैं मंगवाने में। तो वो भी चाहें तो शहर हो या गांव या कहीं पे भी आप किसी भी एरिया जगह पर रह रहे हो, चार से पाँच फीट का अगर जगह बचा हो तो आराम से इस तरह का मॉडल को आप अपना सकते हैं और आसानी से हरा चारा जो हाइड्रोपोनिक तकनीक इस समय विकसित हुआ है, केवल हरा चारा में ही नहीं बल्कि अब हाइड्रोपोनिक तकनीक से खेती भी हो रही है, सब्जी तमाम तरह की खेती की जा रही है, सब्जियों की खेती हो रही है। तो उसमें अब ये हाइड्रोपोनिक तकनीक में अब हरा चारा का भी एक बेहतर मॉडल आ चुका है और हम उम्मीद करते हैं कि ये तकनीक आपको काफ़ी पसंद आएगा और आप इसके डिमांड भी करेंगे।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।